पहला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से दिया गया है। पहला क्वेश्चन का आंसर जो यहाँ पे देखिए डबल टिक लगा करके मैंने भेज दिया है आप लोगों को, जल्दी से मिला लीजिए। मैं आप लोगों का क्वेश्चन सिर्फ दिखाऊंगा और आंसर बताऊंगा, क्योंकि इसका सोल्यूशन मैंने पहले से कर लिया है। आप लोगों का समय नहीं है, आप लोगों के पास समय नहीं है, जल्दी से आप लोगों को कंप्लीट कर लेना है। पचास, किसी भी पचास प्रश्न का आप लोगों को जवाब देना है। सेट कोड नंबर देख लीजिए, यहाँ पे देखिए दोस्तों खंड और सेक्शन ए है, इसमें से एक से लेकर के आपको सौ तक प्रश्न दिया रहेगा, केवल पचास प्रश्नों का ही आपको उत्तर देना होगा। तो चलिए अब हम शुरुआत करते हैं। एक क्वेश्चन का आंसर मैंने आप लोगों को बता दिया, ऑप्शन ए होगा। देखिए दोस्तों दूसरा क्वेश्चन दिया गया है, दूसरा क्वेश्चन का आंसर जो आपके पास है ना वो ये होगा। आंसर नंबर इसका आंसर हो जाएगा चार। जल्दी से देख लीजिए और आंसर मिला लीजिए। आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा में कुछ अच्छा करना चाहते हैं, गर्दा गर्दा छुड़ाना चाहते हैं, धुआं धुआं उड़ाना चाहते हैं, तहलका मचाना चाहते हैं, तो जल्दी से देख लीजिए, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कर दीजिएगा। यहाँ देखिए तीसरा नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, दो, तीन अनुपात दो हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा इसका राइट आंसर। इसमें बहुत सारे प्रश्न ऐसे हैं जो मैंने कहा वही क्वेश्चन आपको देखने को मिला और वही क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में आ गया। दोस्तों देख लीजिए चौथा का आंसर हो जाएगा option number C. Question number जो पांच है ना इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ये छेदक रेखा। क्या हो जाएगा, छेदक रेखा। क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर बढ़ते हैं, ध्यान दीजिएगा एक एक क्वेश्चन को मैंने आंसर लगा करके आप लोगों के लिए छोड़ दिया है दोस्तों। सिक्स नंबर क्वेश्चन का देखिए राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे एक सौ बीस आंसर होगा दोस्तों। डबल टिक वाला आपको आंसर करना है। यहाँ ध्यान से देख लीजिए, एक एक क्वेश्चन को एक तरह से देखिए, रट लीजिए, जल्दी से देख लीजिए। एग्जाम हॉल में जाने से पहले इसे एक बार जरूर देख लीजिएगा, आपके बोर्ड एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलेगा ही मिलेगा। सात नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि अनंत हो जाएगा। आठ नंबर जो प्रश्न आपको दिखाई दे रहा है इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा सेक ए, ठीक है। नौ नंबर प्रश्न देख लीजिए दोस्तों, नौ नंबर जो प्रश्न है इसका राइट आंसर हो जाएगा एक, ठीक है। कैसे हुआ क्यों हुआ वो आपको ध्यान में नहीं रखना, नहीं तो आपका बोर्ड एग्जाम में बहुत आंसर गलत करके आप लोग आ जाएंगे। मैंने इसका सोल्यूशन कर लिया है, आपको आंसर बता दिया है। दस नंबर प्रश्न का राइट आंसर देखिए ऑप्शन बी जीरो हो जाएगा। ग्यारह नंबर प्रश्न आपके पास है, ग्यारह नंबर प्रश्न का कहता है माध्य निकालने के लिए माध्य में एक्स का मान, ऑप्शन हो जाएगा ए यानी कि छह हो जाएगा, ठीक है। एग्जाम हॉल से जब आप बाहर निकलेंगे तो गर्दा गर्दा छोड़ा दीजिएगा। इसी तरह से सारे सब्जेक्ट का आंसर करने के लिए, क्वेश्चन करने के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है, जल्दी से ज्वाइन हो जाएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और एक कमेंट, प्यारा सा कमेंट जरूर करिएगा, ताकि मैं आप लोगों के लिए इसी तरह से साइंस का क्वेश्चन लेकर के आऊँ। बारह नंबर प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वास्तविक और बराबर, option B is the right answer. देखिए दोस्तों तेरह नंबर प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे इस तरह से होगा। चौदह नंबर प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। चौदह नंबर प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। पंद्रह नंबर प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। पंद्रह नंबर प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। सोलह नंबर प्रश्न जो कि मैंने आपको क्लास में बताया सेम टू सेम वही देखने को मिला। छत्तीस देखिए उनचास है, दोनों का रूट निकालने के बाद ऑप्शन ये हो गया छः अनुपात सात हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सत्रह की ओर, और क्वेश्चन नंबर सत्रह का देख लीजिए कुछ इस तरह से आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी दो अनुपात दो पॉइंट एक सेंटीमीटर हो जाएगा।
अठारह नंबर प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा दस रूट दो सेंटीमीटर, ठीक है। इस तरह से मैं आप लोगों को जल्दी जल्दी करा रहा हूं क्योंकि आपके पास समय नहीं है। मैं जानता हूं आप लोगों के पास बिल्कुल भी समय नहीं है, क्योंकि आज है तेरह फरवरी और कल है चौदह फरवरी, यानी कि चौदह फरवरी को आप लोगों का एग्जाम होगा और मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर के आ गया हूँ। उन्नीस नंबर का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। बीस नंबर प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि एक हो जाएगा। देखिए दोस्तों ये क्वेश्चन मैंने गोला इसलिए लगा कर रखा है ताकि मैंने जो बताया आपके बोर्ड एग्जाम में वही आया। इक्कीस नंबर प्रश्न देख लीजिए, निम्नलिखित में से कौन अपरिमेय अपरिमेय नहीं है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। बाईस नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बाईस नंबर क्वेश्चन में फटाफट हम लोग करने वाले हैं। देखिए बाईस नंबर प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। तेईस नंबर प्रश्न, तेईस नंबर प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। चौबीस नंबर प्रश्न आपके पास यहाँ पे दिया गया, इसका राइट आंसर ऑप्शन हो जाएगा सी, यानी एक सौ चौदह हो जाएगा। ये भी क्वेश्चन मैंने आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बताया था और वही क्वेश्चन आया, इसलिए कहता हूँ जो भी तैयारी करते हैं क्लास को जरूर करिए, मैं जो बताता हूँ वही आपके बोर्ड एग्जाम में आता है। पच्चीस नंबर प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है। बढ़ते हैं हम लोग छब्बीस नंबर प्रश्न की ओर। छब्बीस नंबर प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन हो जाएगा बी, बी हो जाएगा, option B is the right answer. सत्ताईस नंबर प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सोलह सौ अस्सी, याद कर लीजिए सोलह सौ अस्सी आपके बोर्ड एग्जाम में देखने को जैसे ही मिलेगा, बस ना आओ देखना न ताओ और सीधा ऑप्शन डी लगा देना है। अट्ठाईस नंबर प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ध्यान से देख लीजिए। उनतीस नंबर प्रश्न है, समांतर श्रेणी का सर्वांतर ज्ञात करना था, ऑप्शन बी हो जाएगा। और तीस नंबर प्रश्न आपके पास आ गया, इसका राइट आंसर ऑप्शन हो जाएगा सी। कितना समय लगा होगा आप सोच सकते हैं इसको बनाने के लिए, सॉल्व करने के लिए। और दोस्तों इकतीस नंबर प्रश्न है, इसका राइट आंसर हो, जा, हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी सात दशमलव पाँच हो जाएगा। बत्तीस नंबर प्रश्न को गौर से देख लीजिए, इसमें बहुलक पूछ रहा है, बहुलक मैंने बताया था वो आया भी, इसका राइट आंसर ऑप्शन डी होगा नौ। तैंतीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सी अभाज्य संख्या, ये हो जाएगा तेरह, यानी कि option C is the right answer. तहलका तहलका मचा दीजिए एग्जाम में जाकर के। चौंतीस नंबर प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। पैंतीस नंबर प्रश्न देखिए कितना आसान क्वेश्चन दिया गया है दोस्तों, कितना आसान है, दोनों को जोड़िया बट्टा दो करिए और बाईस का आंसर लगाइए, यानी option B is the right answer. जिसने थोड़ा सा भी अगर पढ़ा है ना वो इस एग्जाम में जाकर के आप लोग तहलका मचाने वाले हैं, सौ में सौ नंबर आप लोग लाने ही वाले हैं। छत्तीस नंबर प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। सैंतीस नंबर प्रश्न को देख लीजिए, इसका राइट आंसर हो जाएगा option D is the right answer. अड़तीस नंबर प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। और उनचालीस नंबर प्रश्न को देख लेते हैं। उनचालीस नंबर प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, इसका राइट आंसर जल्दी से कमेंट कर लीजिएगा। और दोस्तों यहाँ देखिए चालीस नंबर क्वेश्चन की ओर आ गए हैं, सात बट्टे छः हो जाएगा, option D is the right answer. इकतालीस नंबर प्रश्न का जो जवाब है ना वो इकतालीस नंबर प्रश्न का जवाब हो जाएगा option B, option B is the right answer. बयालीस नंबर प्रश्न देखिए एकदम बल्ले बल्ले हलवा की तरह क्वेश्चन पूछा गया है। बयालीस नंबर प्रश्न का जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी। और तैंतालीस नंबर प्रश्न को देख लीजिए, तैंतालीस नंबर प्रश्न का राइट आंसर अगर एक्स अक्ष तो वाई जीरो, मैंने बहुत बार क्लास में बताया और डायरेक्ट आपके एग्जाम में आया, धमाल हो गया दोस्तों। चौवालीस नंबर प्रश्न का जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा। चौवालीस नंबर प्रश्न का जवाब ऑप्शन ए। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन को गौर फरमाइए, पैंतालीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B is the right answer. छियालीस नंबर प्रश्न दिया गया है, इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। सात सेंटीमीटर है तो छत्तीस हो जाएगा, चौदह सेंटीमीटर रहेगा तो बहत्तर हो जाता, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक है, अगर इसका सात सेंटीमीटर का दोगुना होता तो इसका भी दोगुना, लेकिन सात है तो ऑप्शन ए हो जाएगा। गौर फरमाइए, छत्तीस देखिए, टिक लगाइए, आंसर मिलाइए। और यहाँ पे सैंतालीस नंबर प्रश्न है, option B is the right answer. यहाँ देख लीजिए दोस्तों, अड़तालीस नंबर प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, डायरेक्ट फार्मूला पूछा गया, option C is the right answer. उनचास नंबर प्रश्न का जो जवाब होगा वो होगा ऑप्शन डी। मैंने केवल आपको जो है ना क्वेश्चन आंसर बता रहा हूँ। पचास नंबर प्रश्न का जवाब होगा यानी क्वेश्चन और इसका answer, question answer, option D is the right answer. जैसे ही देखिए ऐसे देखने को मिलेगा और ऑप्शन दो में लगा दीजिए तो हल्का जा करके मचा दीजिए। दोस्तों इस तरह से मैंने आप लोगों को एक से लेकर के पचास क्वेश्चन बताया, आंसर भी बता दिया, सारे क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट सही है, एक भी प्रश्न गलती नहीं है। आप लोग ये बताइएगा कि एक से पचास तक में, एक से पचास तक में आप लोगों का कितना सही हुआ, कितना गलत हुआ, कॉमेंट जरूर कीजिएगा।